नमस्ते है जी, Acient healing science से मैं हूं Dr dhairyawan, आपका अपना रेकी मास्टर। दोस्तों, रे की ऊर्जा या रे ची ऊर्जा या फिर सिर्फ chi urja, chi urja छह तरह की ऊर्जाओं का मिश्रण है, यानी कि छह प्रकार की ऊर्जा जब आपस में मिलती है तो chi urja बनती है। आप में से बहुत लोगों का ये सवाल रहा है कि इतना अभ्यास के बाद भी कई बार हमारी शक्ति काम क्यों नहीं करती, और कभी-कभी कई लोगों की शक्ति इतनी अच्छे से काम करती है कि बहुत थोड़े अभ्यास से ही उन्हें बहुत ज़्यादा रिजल्ट मिलता है। तो इसका कारण है chi urja. Chi urja ये छह तरह की ऊर्जा जो उसमें बैलेंस बनता है तभी शक्ति बहुत ज़्यादा अच्छे से काम करती है या बहुत कम अच्छे से काम करती है या बिल्कुल काम नहीं करती। लेकिन आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आज मैं इसे अच्छे से आपको समझाऊंगा, जिससे आप इस मामूली सी बात को, आसान सी बात को समझकर अपनी chi shakti को बैलेंस कर पाएंगे और उसे बढ़ा भी पाएंगे। छह तरह की ऊर्जा से मिलकर बनती है chi shakti. पहली ऊर्जा है तपस्या की ऊर्जा। तपस्या मतलब क्या? क्या जंगल में जाके इस तरह से ओम सालों? नहीं। तपस्या का मतलब ये होता है धीरज, धैर्य। कैसे आप अपनी छह, पांचों इंद्रियों को फालतू के कामों से बचा करके उन्हें कंट्रोल में रख करके उसकी ऊर्जा को बचाते हैं, जैसे उपवास, व्रत, डिटॉक्सिफिकेशन। हम्म? अब आपको मैं थोड़ा सा इसे एक्सप्लेन करता हूँ कि अगर जब आप तपस्या करते हैं, जैसे कि आयुर्वेद में कहा गया दिन के 16 घंटे का उपवास, रोज़ अगर आप 16 घंटे का उपवास करते हैं तो आपकी प्राण ऊर्जा जो खाना पचाने में ही खर्च होती रहती है वो बचती है। मतलब कि आप अपने स्वाद के, मुंह के इस इंद्री को कंट्रोल कर पाते हैं। गंदी गंदी चीज़ों को आपको देखने का मन करता है, जैसे आजकल पॉर्न देखने का बहुत मन करता है लोगों को, गंदी चीज़ें, गंदी फिल्में देखने का मन करता है, तो आप उस तरफ अपने ध्यान को कंट्रोल करके अगर अपनी आंखों को कंट्रोल करते हो, अगर बुरी बातों को सुनने को कंट्रोल करते हो, बुरी बातों को बोलने से कंट्रोल करते हो, हम्म, बहुत ज़्यादा सुख को त्याग करके कर्म में आप अपने आप को लीन करते हो, लगाते हो, तो ये है तपस्या। तपस्या का मतलब ये नहीं कि कम सारे कामों को छोड़ के बैठ गए, नहीं। तपस्या का मतलब यह है कि आप कितना त्याग कर पाते हो किसी अच्छे कार्य के लिए। तपस्या का मतलब सिर्फ ये है कि अपने सुख को छोड़ के, अपने कंफर्ट जोन को छोड़ करके आप कर्म की तरफ अग्रसर होते हो। ये है तपस्या जो हम यहाँ जिसकी बात कर रहे हैं। दूसरा है चरित्र। जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, चरित्र हमेशा ऊंचा होना चाहिए। आप कैसा चरित्र रखते हैं वो सबसे इम्पोर्टेंट होता है आपके ऑरा के लिए, आपके आभा मंडल के लिए। आपके चरित्र की ही ऊर्जा आपकी हीलिंग में और आपके हाथों में, आपके पूरी चरित्र में, पूरे पर्सनालिटी में दिखती है। तो चरित्र की ऊर्जा कैसी होती है? जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूँ, शरीर के 2 इंच के हिस्से से किसी का चरित्र नहीं नापा जाता। चरित्र एक महान शब्द है। चरित्र एक बहुत ही वृहद, बहुत ही बड़ा, सागर की तरह बड़ा है, जिसे हमने सिर्फ शरीर के 2 इंच के हिस्से में सिमटा के रख दिया। हाँ, वो भी है, लेकिन सिर्फ वही है ऐसा नहीं है। आप कैसे विचार करते हैं, कैसा कर्म करते हैं, कैसा बोलते हैं, कैसा सोचते हैं, कैसे आपका व्यवहार है, कैसा आप खा रहे हैं, कैसा आप सोच रहे हैं, कैसा आप बोल रहे हैं, सब चीज़ आपके चरित्र में आता है। आपका चरित्र ऊंचा होगा तो ही आपके चरित्र में ऊर्जा आएगी, तभी आपके चरित्र में बल आएगा। आपकी पूरा व्यक्तित्व, आप सुबह से लेकर रात तक आप कैसे कर्म कर रहे हैं, सोने के समय आप जब विचार करेंगे कि आप सुकून से सो पा रहे हैं, आप अगर अपने कर्म को थोड़ा पीछे पलट के देखते हैं तो आपको अगर लगता है कि हाँ आपने अपना जीवन पूरा अपना हंड्रेड परसेंट दे करके पूरा सही तरीके से जिया है, तो वो आपका चरित्र कहलाएगा। तीसरा होता है ज्ञान। आप कैसा ज्ञान ग्रहण कर रहे हैं, ज्ञान की ऊर्जा, कैसी किताबें पढ़ रहे हैं, कैसे वीडियोस देख रहे हैं, कैसे फिल्म देख रहे हैं, कैसे चीज़, कैसे लोगों से मिल रहे हैं, कैसे लोगों से बातें कर रहे हैं। जो भी चीज़ आप इनपुट लेते हैं अपने ब्रेन में, वो या तो अच्छी चीज़ें होंगी या तो बुरी चीज़ें होंगी, या तो पॉजिटिव होगी या तो वो नेगेटिव होगी या तो बकवास होगी। तो आप कैसे चीज़ों को ग्रहण कर रहे हैं, कैसे चीज़ों को डाउनलोड कर रहे हैं अपने इस मशीन में, ये होता है ज्ञान। अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए अच्छी किताबें पढ़िए, अच्छे बुक्स पढ़िए, अच्छी चीज़ों को रखिए, क्योंकि ज्ञान ही एक महान शक्ति है जिससे आप बहुत कुछ कर सकते हैं। ज्ञान से भी आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है। चौथा है आचार और व्यवहार। आप कैसा व्यवहार कर रहे हैं दुनिया में, कैसा व्यवहार कर रहे हैं अपने लोगों के साथ, अपने अपनों के साथ, अपने आसपास के लोगों के साथ, छोटे-छोटे जानवरों के साथ, गली मोहल्ले में घूमने वाले कुत्ते और गायों के साथ, आपके आसपास जो लोग रह रहे हैं, जो आपसे बात करते हैं, उनके साथ आप कैसा व्यवहार करते हैं। क्योंकि जब आप अच्छा व्यवहार करते हैं लोगों से तो लोगों को एक सुख मिलता है, एक शांति की प्राप्ति होती है, उस, उससे उनके अंदर से एक आशीर्वाद निकलता है। जब वो आशीर्वाद निकलता है तो वो ही आशीर्वाद आपके शरीर में आके, आपके ऑरा में आके, आपके आभामंडल में आके एक ऊर्जा के फॉर्म में आपके पास इकट्ठा होता है। इसलिए हम कहते हैं आचार और व्यवहार, कैसा आपका आचरण है और कैसा आपका व्यवहार है। पांचवा कि आप क्या खाते हैं। आचार व्यवहार के बाद होता है आहार। आप कैसा खाते हैं, जैसा आप खाएंगे वैसा ही आपका मन होगा। एक कहावत है कि जैसा आप खाओगे वैसा ही आपका मन होगा। आपके खाने से ही आपकी chi shakti जुड़ी हुई है। आप हल्का सात्विक खाओगे तो आपकी chi shakti बढ़ेगी और तामसिक भोजन करोगे तो chi shakti घटेगी, क्योंकि आपकी सारी शक्ति उसे पचाने में ही लग जाती है। तो अपनी chi shakti को विकसित करने के लिए आपको अपने आहार पर भी ध्यान देना होगा। मेरा मानना है कि अगर प्रोटीन की कमी नहीं है आपको, या प्रोटीन युक्त खाना भी खाना चाहते हो तो वेजिटेरियन खा सकते हो। वेजिटेरियन खाने में भी तो सब कुछ है ना, प्रोटीन की भरपूर मात्रा है। नॉनवेज खाने की ज़रूरत नहीं है आपको, तामसिक खाने की ज़रूरत नहीं है, तेल मिर्च मसाला वाला खाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको प्रोटीन ही लेना है तो अंकुरित अनाज ले सकते हैं, दालें ले सकते हैं, सोयाबीन ले सकते हैं, बहुत सारी ऐसे फ्रूट्स हैं, फल हैं, सब्जियां हैं, अनाज हैं, जिससे आपकी सारी प्रोटीन की मात्रा पूरी होगी, आप मस्कुलर होंगे, आप बॉडी भी अच्छी बना सकते हैं। आपको तामसिक खाने की ज़रूरत नहीं है। और अपनी ची शक्ति को बढ़ाने के लिए मैं तो यहाँ तक बोलूँगा, जो हमारे गुरुओं ने हमें सिखाया कि अपने खाने में 50% से ज़्यादा ज़िंदा चीज़ों का इस्तेमाल करें। ज़िंदा चीज़ों का मतलब अंकुरित अनाज जो कि जीवित है, सलाद जो कि जीवित है, फल जो कि जीवित है, कच्ची सब्जियां जो कि जीवित है, क्योंकि इनमें अपनी खुद के एंजाइम्स होती हैं जो इन्हें खुद ही पचा लेती है और इस वजह से आपकी प्राण ऊर्जा को खाना पचाने में मेहनत करनी नहीं पड़ती। अब आता है आखिरी नंबर, छठवां, ध्यान या नींद की ऊर्जा। जब आप पर्याप्त मात्रा में अच्छे से नींद लेते हैं, अब पर्याप्त मात्रा का मतलब सिर्फ 8 घंटे नहीं, वो 6 घंटे भी हो सकता है, 5 घंटे भी हो सकता है, किसी के लिए 3 या 4 घंटे भी पर्याप्त है। जब आप पर्याप्त मात्रा में अच्छे से नींद लेते हैं तो आपके अंदर कॉस्मिक एनर्जी बरसती है। हम्म, वही कॉस्मिक एनर्जी आपकी ची शक्ति को बढ़ाती है। या फिर आप जब ध्यान करते हैं तब आपके ध्यान की, ध्यान में बैठने के बाद जब गहरे उतरते हैं ध्यान में, जब एकदम लीन होते हैं ध्यान में, तब आपके ऊपर ची शक्ति बरसती है, सॉरी कॉस्मिक एनर्जी बरसती है जो आपकी ची शक्ति को बढ़ाती है। तो जब आप आधे घंटे का ध्यान कर रहे हैं और जब आप आधे घंटे के ध्यान की प्रैक्टिस हो चुकी होती है तो 10 मिनट के बाद आपके ऊपर कॉस्मिक एनर्जी बरसनी शुरू होती है। और जब आप सोते हैं, नींद में सोते हैं, तो 2 से 2.5 घंटे के बाद जब आप गहरी नींद में जाते हो, मतलब बीटा, अल्फ़ा और जब थीटा स्टेज में जाते हो, तब आपकी नींद गहरी होती है और उस टाइम आपके ऊपर कॉस्मिक एनर्जी बरसती है। तो अब जैसा कि मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये जो 5 तरह की बता, तपस्या, चरित्र, ज्ञान, आचार विचार, आहार और ध्यान या फिर नींद, ये सारी चीज़ें अगर आप गौर से देखेंगे तो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ये सारे को पता है, ये सब चीज़ एक ही ही है, एक जैसे ही है, लेकिन आपको समझाने के लिए, हमें समझाने के लिए गुरुओं ने इसे 5 शब्दों में पिरोया है ताकि आपको समझ सकें। अब अगर आप देखेंगे चरित्र में क्या खान पान नहीं आता? हम्म, अच्छा खाएंगे, हल्का खाएंगे तो क्या नींद अच्छी नहीं आएगी? ज्ञान अच्छा रखेंगे तो ध्यान अच्छा नहीं होगा? ज्ञान अच्छा रखेंगे तो क्या तपस्या नहीं होगी? ये सब एक दूसरे से जुड़े ही हुए हैं, सब एक दूसरे के ही पर्याय हैं, लेकिन गुरुओं ने इसे समझाने के लिए ऐसे बताया। तो अब आप इसे समझ चुके हैं। इन सारी चीज़ों पे आप काम करना शुरू कर दीजिए और आप देखेंगे कि आपकी ची ऊर्जा कितनी बढ़ने लगी है। और एक समय ऐसा आएगा कि सिर्फ आपके सोचने मात्र से, सब सिर्फ आपके ध्यान करने मात्र से हीलिंग होने लग जाएगी। सिर्फ किसी के ऊपर हाथ रख देने मात्र से उनकी तकलीफें ठीक हो जाएगी।
सिर्फ किसी चीज़ की कल्पना करने से वो चीज़ें बेहतर होनी शुरू हो जाएगी और इसे ही हम चमत्कार कहते हैं। क्यों कुछ लोग चमत्कारी थे, क्यों भगवान बुद्धा चमत्कारी थे, क्यों जीसस क्राइस्ट चमत्कारी थे, क्यों नानक साहब चमत्कारी थे, क्यों साईनाथ चमत्कारी थे? ये सारे मैसेंजर्स जो आए उनके छूने से ही सब क्यों ठीक होते थे, क्यों सारी समस्याएं ठीक हो जाती है? क्योंकि इन्होंने उनकी ची ऊर्जा इतनी बढ़ी हुई थी, क्योंकि वो अपने चरित्र, ज्ञान, आहार, आचार, विचार और तपस्या को भली भांति समझते थे। तो आशा करता हूँ आपको ची शक्ति तो अच्छे से समझ में आ गई होगी। आपके विचार इस पर क्या है मुझे कमेंट में बताइए। कोई चीज़ समझ में नहीं आया होगा तो इंस्टा में आकर मुझसे पूछ सकते हैं। इंस्टा में मैं अक्सर लाइव आता हूँ, तो इंस्टा में लाइव आकर मुझसे सवाल पूछिए और सीधे जवाब ले लीजिए। आपके बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं जो आप लिखते हैं, कई बार उस पर वीडियो नहीं बन पाते हैं, तो लाइव में आकर हम इसके जवाब दे सकते हैं। मिलते रहेंगे आने वाले वीडियो में, बहुत सारी बातें करनी बाकी है। तब तक के लिए नमस्ते है जी।